हेलो दोस्तों, आज के हम इस वीडियो में एक महत्वपूर्ण टॉपिक जिसका नाम है meena manch, meena manch के बारे में जानेंगे कि meena manch की परिभाषा क्या होती है, meena manch का गठन कैसे किया जाता है, meena manch का उद्देश्य क्या होता है और meena manch के कौन-कौन से कार्य होते हैं। इन सभी जो है प्रश्न को आज हम इस वीडियो में देखेंगे, तो हमारे साथ इस वीडियो में अंत तक जरूर बने रहिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर सबसे पहले meena manch की परिभाषा की बात करें तो देखिए, meena manch विद्यालय जाने अथवा नहीं जाने वाली बालिकाओं का एक ऐसा समूह है जो बालिकाओं के शिक्षा की बाधाओं को दूर करने का प्रयास करती है। यानी कि बालिका के शिक्षा में जितने भी सारे बाधाएं आते हैं उनको दूर करने का प्रयास जो है meena manch द्वारा किया जाता है और इसे ही meena manch कहा जाता है। meena manch जो है एक सुगमकर्ता शिक्षक या प्रधान शिक्षक की देखरेख में बनता है। ठीक है फ्रेंड्स, ये तो हो गई परिभाषा। अब बात कर लेते हैं कि इसका गठन कैसे किया जाता है। तो देखिए यहाँ पर कहा गया है कि meena manch का गठन। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। तो देखिए, meena manch का गठन स्कूल में शिक्षक या प्रधान शिक्षक करते हैं। इसके लिए शिक्षक स्कूल में ही एक बालिका को चुनते हैं जिसे प्रेरक के रूप में जाना जाता है। यानी जिस बालिका को चुना जाता है उसको प्रेरक के रूप में जाना जाता है। और ये बालिका क्या करती है, मंच के जितने भी सारे क्रियाकलाप होते हैं उसका नेतृत्व करती है। हर महीने जो है प्रेरक को बदला जाता है जिससे सभी लड़कियों को नेतृत्व करने का विकास का मौका मिल सके। जो लड़कियां प्रेरक के रूप में चुनी जाती है वह सभी सदस्यों के साथ मिलकर काम करती है। meena manch के लिए अपनी गतिविधियों की योजना बनाने और उस पर चर्चा करने के लिए छुट्टी के बाद विद्यालय में ही उन्हें एक कमरा दे देना चाहिए और उस कमरे का नाम जो है मीना कक्ष जो है रखा जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, उस कमरे का नाम मीना कक्ष रख दिया जाता है। वास्तव में यदि meena manch सक्रिय रूप से कार्य करने लगे तो विद्यालय का स्वरूप ही बदल जाएगा। यह हो गया meena manch का गठन। अब meena manch का उद्देश्य क्या होता है ये देख लेते हैं फ्रेंड्स। तो देखिए, सबसे पहला उद्देश्य यही है कि सभी लड़कियां सही आयु में स्कूल में नामांकन ले या दाखिला ले। दूसरा उद्देश्य है सभी लड़कियां प्रतिदिन स्कूल आएं। तीसरा है लड़कियां के व्यक्तित्व में विकास हो, सभी लड़कियां प्रारंभिक शिक्षा पूरी करें, सभी लड़कियों में नेतृत्व करने एवं सहयोग की भावनाएं विकसित हो। और लास्ट है शिक्षा के मुद्दे पर जो है जागरूकता पैदा करना। ठीक है फ्रेंड्स, ये हो गया उपदेश। अब मीना मंच के कौन कौन से कार्य होते हैं इसके बारे में जान लेते हैं। तो देखिए, मीना मंच जो कार्य करता है वह अनामांकित यानी जो विद्यालय में नामांकित बच्चियां नहीं हैं और जो अनियमित बच्चे हैं उनको पहचान कर उन्हें विद्यालय से जोड़ने का प्रयास करना। ठीक है फ्रेंड्स, दूसरा है कि लड़कियों को शिक्षा, स्वास्थ्य और स्वच्छता के प्रति जागरूक बनाना। तीसरा है घरों में जाकर लड़कियों के माता-पिता को स्कूल में दाखिला कराने के लिए प्रेरित करना। और चौथा है यहाँ पर विद्यालय के गतिविधियों में लड़कियों की भागीदारी को बढ़ाना। और पांचवा और लास्ट है लड़का लड़कियों के बीच भेदभाव पर रोक लगाना। तो ये थी मीना मंच के जितने भी सारे महत्वपूर्ण टॉपिक मैंने क्लियर करा दिया है। अगर वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और वीडियो को लाइक, ताकि आपसे जितने भी सारे डीएलएड के नोट्स हो वो आप तक तुरंत पहुंचे। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।